आप सब बहुत अच्छे होंगे मज़े में होंगे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे निउ ब्लोग में तो हो चुकी है सुबा के सुबा के कामों से हमारे ब्लोग की सुरुआत हो गई है तो आज है 16 मार्च दिन है सनिवार का और सुबे का ही समय हो रहा है तो सबसे पहले आज हम छट पर आ गए हैं तो छट पर की साप सफाई करेंगे और अभी नीचे की सारी साप सफाई बाकी है तो बो हम करेंगे बाद में क्योंकि कल यहां पर साम के टाइम में पुताई नहीं कर पाई थी चूले की तो अभी सबसे पहले पुताई करेंगे और अच्छे से पूरी छट की साप सफाई करेंगे और कल हम लोगों ने बाहर बाला भी चूला जलाया था तो वहां पर भी अभी पुताई करनी है राक मेने वहां की भी भर दी है तो वहां पर भी साथ में ही पुताई कर देंगे और सुबा के बहुत सारे काम हो जाते हैं अगर एक काम करने के लिए आओ तो बहुत सारे काम हो जाते हैं अगर गिनती लगाओ तो बहुत सारे काम गिनने के लिए बैठ जाओ तो गिन नहीं प तो यहां पर मैंने राक कर दी है बरोसी में जो कि बरोसी में ही हम राक रखते हैं और उसके बाद में करने लगे हैं पुताई तो बस जल्दी से फटा फट यहां पर पुताई कर दें उसके बाद में वहां पर कर देंगे बाहर बाले चूले की और जब तक हम नीचे की साप भूख जाएगी फिर हम यहाँ पर चाई बनाएंगे क्योंकि तुरंट से ही फिर चाय बनानी हो जाती है अगर थोड़ी सी भी देरी कर दो तो फिर जो है न कि सभी लोग बोलने लगते हैं कि जल्अर च्छिक करो मिट्टी थी कि पूरा चूला ही जल गया है तो यहाँ पर थोड़ी सी ही हम पुताई करेंगे जादा नहीं करेंगे जो दूसरा चूला रखा है उसकी हम पुताई नहीं करेंगे बस एक ही चूले की पुताई करेंगे और जो जमीन है पूरी जमीन की यह पुताई कर देंगे और फिर चलेंगे हम नीचे जल्दी से क्योंकि अभी हमारे नीचे के सारे काम बाकी हैं और अभी जो ने की अंदर की साइड में तो अंधेरा थोड़ा सा लग रहा था लेकिन यहां पर पूरी तरह से अब उजाला हो गया है तो उजाला लगने लगा है और आज थोड़ी सी देरी भी हो गई है वैसे सुबा हम लोग जल्दी से उठी जाते हैं तो जल्दी से सारे काम सुरू कर देते हैं किसी किसी दिन आख ऐसी लग जाती है कि बिल्कुल पता ही नहीं चलता है कि कितने टायम सुबा हो गई है और जब आख खुलती है तो काफी टायम हो जाता है त तो बस जल्दी-जल्दी से हम उठ पड़े और अपने काम में लग गए और इधर मैंने कमरे की भी थोड़ी सी साप सफाई कर लिए है क्योंकि कल आरोही ने थोड़ा सा कूड़ा डाल दिया था कमरे में और यहां पर कुछ कूड़ा रखा था जो की आलू के छिले हुए छिक चिकल रखे थे और कल सामको साइद कुछ सबजी बनी थी पत्ता गोवी साइद बनी थी तो उसके भी छिकल रखे थे तो वो मैंने भरकर रख दिये थे उसके बाद में पीछे बाले घर गए तो वहां पर भैंस को डाल दिये थे और इधर फिर चड़ा दी है चाय चाय बन चाय उसके बाद में हमने साथ में ही कूकर में भी लेई लगा दी है जो कि राख लगा कर रख दी है और फिर तुरंत से हम रख देंगे दाल बनने के लिए तो जल्दी थोड़ी सी हो जाएगी साथ साथ में दोनों काम मैने कर लिए हैं और इधर दाल भी लेकर आगे हैं हल तो आप सबी ने देखा था कि कितने ज़्यादा बंदर इतने पास आ जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है कि बंदर एकदम से आ जाते हैं और इधर हमारी चाय बस खॉल चुकी है दो-चार खॉला हमने लगा लिये थे चाय में और चाय रख दी है अभी यहीं पर अभी चाय हम लेकर चलेंगे नीचे उससे पहले मैने का की डाल रख देते हैं बनने के लिए नहीं तो फिर हम नीचे जाएंगे तो काफी टाइम लग जाएगा क्योंकि नीचे भी बहुत सारे काम हो जाते हैं पर आना मुस्किल हो जाता है तो फिर देरी थोड़ी सी हो जाएगी तब हम आप आएंगे तो मैने का डाल भी साथ में ही रख देते हैं उसके बाद में ही चलेंगे और सभी लोग आ भी गए थे चाय पीने के लिए तो सभी लोग अभी नीचे ही बैठे हैं तो वहीं पर सभी को चाय देंगे और इधर हल्दी भी साथ में डाल देंगे नमक भी और बस ढखकन लगा कर रख देंगे और आज हम रख कर चले गए थे थोड़ी देर के लिए और काम में लग गए थे और यहां पर तब तक हम आये तो जोहन की सीटी लगी सीटी से इतना ज़्यादा पानी निकला था कि पूरी दीवार गंदी हो गई थी और इधर भी छट पर भी आया था और दूसरी जो यह दोनों दीवार ही इन पर दोनों पर एकदम से पीला पीला लग गया है आप सभी देख रहें कितना ज़दा पानी निकला है दाल से और छट पर भी निकल कर आया है और चूले के ऊपर भी तो आज जो हैना कि थोड़ी सी देरी हो गई थी हमें नीचे काम देखने में यहाँ पर देरी से आ पाये थे तब तक हमारी दाल भी बन चुकी है और सीटी भी कई सीटीयां लग चुकी थी एक्तम से गाड़ी दाल हो गई थी तो फिर मैंने जब देखी दाल को तब मैंने थोड़ा सा पानी भी इसमें बढ़ाया था और इधर बस अब चौका लगा देते हैं चाबल साइद मैंने रख दिये हैं बनने के लिए और दाल को मैंने रख दिया है कटोरी में क्योंकि जल्दी की बज़े से तुरंद से बस मैंने चाबल लग दिये थे और छोका लगा देते हैं दाल में फिर हम आटा लगा देंगे थोड़ा सा और फिर रोटियां भी सेंक नहीं है तो बस जल्दी से रोटियां सेंक लेंगे और फिर जो है न कि आज भी थोड़े बहुत काम बाकी हैं वो भी सारे काम करेंगे और जल्दी की वज़े से आज मैंने दाल चाबल बनाए हैं, कल भी मैंने दाल ही बनाई थी, दिन में दाल ही जधा बनाते हैं अब की बार, और आज भी मैंने दाल बनाई, कल पालग वाली दाल बनाई थी, आज बनाई है मसूर की दाल, अरहर की दाल तो नहीं है, बस मसूर की दाल बना ली थी और इधर आरोही के पापा आ गए थे खाना खाने के लिए और आरोही भी चली गई है खाना खाकर थोड़ा सा ही आरोही ने सायद खाना खाया था और फिर जो हने की देरी हो रही थी आरोही की जो हने की स्कूल जाने की तो आरोही ने बस जल्दी जल्दी से थोड़ा खाना खाया और तुरंट से ही निकल गई है स्कूल के लिए और इधर आ रोही के पापा खाना खाकर ये भी चले जाएंगे दुकान पर और सभी लोग कराते हैं और इधर मैंने धुल लिये थे सारे बरतन खाना भी खा चुके हैं उसके बाद में बरतन धुल लिये हैं सारे रख दिये हैं अभी जो है नकी रोसी में तसले में ही रखे हैं बरतन थोड़ी देर में हम रख देंगे तब तक जो भी पानी है वह अच्छे से निचल जाएगा उसके बाद में रखेंगे और यहां की थोड़ी सी रसोई की साप सफाई करने थी तो भो भी मैंने कर ली है और अब यहां नीचे फर्स की साप सफाई कर देते हैं यहां पर तो दो तीन बार हम लोगों को साप सफाई करनी होती है सुबा दुपहरी में जितने टाइ पापड़ और सेव बनाएंगे आलू के तो वो भी आप सबी के साथ में शेयर करेंगे। हम लोगों ने कहा चलो हम लोग भी वहीं पर आज बनाएंगे तो दीदी ने भी बोल दिया था कि हाँ बना लो क्योंकि सभी लोग वहाँ पर बनाते हैं कई लोगों ने आज नमकीन वहाँ पर बनाई थी और इधर बुआ पीछे वाले घर में मिट्टी लगा रही है तो बु बुआने का चलो लगवा लेते हैं साथ में थोड़ी सी जल्दी हो जाएगी और आज धूबी हलकी सी निकली है इतनी तेज धूब भी नहीं है तो बुआने का जितनी जल्दी लग जाए उतना ही अच्छा रहेगा अच्छे से सूख जाएगी बैसे भी एक दिन में लगाने के लिए बैठ गए हैं तो जल्दी से ही मिटी लग गई थी और आप सभी दोस्तों को तहदेल से बहुत बहुत धन्यबाद आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट कहते हो हमें बहुत अच्छा लगता है इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहेगा अप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया था कि हमारे यहां कंडा नहीं बोला जाता है हमारे यहां इनको उपले बोलते हैं तो जी दीदी यह हमारे यहां गाउं की भासा है तो बैसे तो इनको सुर्द भासा में हिंदी भासा में उपले ही बो और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है कि हमारा बेटा आपके ब्लोग बहुत ज़्यादा पसंद करता है जबकि उसकी परिच्छा हो रही है फिर भी वो आपके ब्लोग बहुत ज़्यादा देखता है तो आपका दीदी बहुत बहुत धन्वाद और उनके बेटे का नाम है आ दूद की कमी नहीं होगी लेकिन दीदी अभी भैंस आई है लेकिन अभी दूद नहीं दे रही है अभी हम लोगों को मेहनत करनी होगी उसके बाद में ही दूद मिल पाएगा और वैसे भी पहले सेवा करो भैंस की उसके बाद में ही दूद जो हैने की भैंस का खाओ तो अच् तो हमारे मुसलिम भाई भाईया दीदी हैं तो उन सभी को रमजान की बहुत बहुत सुब कामना हैं आप सभी अपने तेवारों को अच्छ से मनाओं और अब तो हमारा तेवार भी आ चुका है आप लोगों का जो तेवार ही एक महिने का हो जाता है लेकिन हमारे लोगों का त तेवार जो है, है तो दो-तीन दिन का लेकिन फिर भी तैयारी बहुँ सारी करनी होती है इन तेवारोंपर, तो होली के लिए तो बहु derivatives हैंकि लगने lebih gameplay पर करनी होती हैं और उधर हमारी लिपाई हो चुकी थी जो की मिट्टी लगाने का काम हो चुका था छपाई और फिर हम लोग आ चुके हैं दीदी के यहां छथ पर जो की यह बगिपाः घर भणाट नाएफू tu ुछी वहां को लिए अरव भी नीचे हैं वंग बनाए थे और आधर हमारी देवरानी जी भी आ गई है आरव अभी नीचे है वा जो हैनकी आरव को लिए है तो आरव अभी नीचे ही खेल ला है अब जब रोएगा तब हमारी देवरानी जी जाएंगे तब तक देवराने भी लग गई है जो हैनकी नमकीन बनवाने में तो यह जो हैनकी पोली थीन लेकर आएं पोली थीन से नमकीन चुआएंगी जो कि सेव जी ने बोलते हैं या कुछ जलेवी बोलते हैं बहुत सारे लोग बहुत सारे नामों से बोलते हैं तो हमारे यहां इसको नमकीन ही बोलते हैं और इधर बस हम जो हैने की जो गोल वाले पापड हैं वो बना रहे हैं और ननज जी हमारी जो गोली होती है न गोले वो बना रहे हैं तो जल्दी थोड़ी सी हो गई थी और यहां पर बहुत सारे लोगों ने पापड भी बनाए हैं जो कि आप सभी देख सकते हैं आलू के पापल सभी लोगों ने बनाये हैं तो यहाँ पर सूख रहे हैं यहाँ पर बंदर नहीं आते हैं यह सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर बंदर नहीं आते हैं लेकिन कभी कभी आते हैं हर रोज नहीं आते हैं तो यहाँ पर अच्छे भी मैंने बिचाई है, पूरी पनी भर दी थी, लेकिन जो सेव हैं, जो चावल के सेव हम लोगों ने चुआये थे, वो कम बन पाये थे, पापड थोड़े से जाधा बन गए थे, और ये वाले पापड ये खास बात होती है जो ये हम लोग चाबल के जो पापड बनाते हैं इनमें ये खास बात होती है इनको थोड़ा सा मोटा मोटा ही बनाओ नहीं तो ये फिर छुटाने में दिक्कत हो जाती है और पापड फट भी जाते हैं तो हम लोगों ने थोड़े से मोटे मोटे यह पापड बनाए हैं और इधर पापड बनकर तयार हो गए हैं और रंग भी रंगे थोड़ी से बनाए हैं थोड़ा सा पीला हलका सा कलर डाल लिया था जो कि लड्डू में जो कलर डाला जाता है वही वाला डाला है तो अच्छे लग रहे हैं पीले और इधर बस चलते हैं नीचे और यहां पर सभी लोग बैठे हैं दीदी हमारी नदजी सभी लोग बैठे हैं लेकिन सभी को मैंने आप सभी को दिखाया नहीं है क्योंकि और भी कई लोग बैठे थे तो कुछ लोग वीडियो में आना पसंद करते हैं कुछ लोग नहीं आते हैं तो मैंने इसी लेकिन अभी पहले पर देखलो कि किस तरीके से ये कठाई की जाती है MARK टो जल्दी से जो दाना निकला है कंजिया जो है वो पक जाएगी तो उसकी को लगाया है तो पक चुकी है उसी को जो पसको ज़लुंत कि चा दाव रही थे निकल जाए जल्दी से जो गाठ है भोगात जैंग ठीक हो जाएगि कूंकि बहुत ज्यादा दिकत crow और आज भी हमारी नदजी दबाई लेने के लिए गई थी और इधर फिर हम लग गए हैं साप सफाई में तो आज मैंने का यहां की थोड़ी सी साप सफाई कर देते हैं और जो यह अबरी मैंने पहले लगाई थी जो जालर वाली अबरी उसको भी हटा देंगे अब दूसरी अ है पटिया की और जो मैंने यहां पर बिस्तर बिचा कर रखा है बकस पर इसको भी मैंने अच्छे से साप कर दिया है क्योंकि नीचे की साइड में बहुत ज़्यादा बालू हो जाती है और पता भी नहीं जलता है कि कहां से यह इतनी ज़्यादा बालू आती है और जिस दिन बेड के जो बिस्तर हैं वह भटाएंगे उस दिन तो बहुत ज्दा बालू निकलेगी, तो अब ही नहीं आज नहीं हटाएंगे, किसी और दिन ह भटाएंगे, जिस दिन भी हम नहाने से पहले ही हिटाएंगे तो अच्छे से यहां की साफ सफाई सारी हम कर देंगे, और इधर यहां पर भी कुछ चीजे जो हैनकी फैली हुई पड़ी हैं तो मैंने का यहां पर भी अच्छे से समाल कर रख देते हैं और थोड़ी बहुत साप सफाई भी साथ में कर देंगे और यहां पर थोड़ा सा सामान मैंने कर दिया है बहुत सारा सामान जो हैनकी यह दुकान पर ल बेड़ सीट है उसको अच्छे से बिचा देते हैं और बस आज मैंने थोड़ी सी ही साप सफाई की थी क्योंकि मैंने का यहां की भी थोड़ी बहुत साप सफाई कर देंगे तो थोड़ी सी जल्दी हो जाएगी जिस दिन भी हम साप सफाई करेंगे थोड़ी थोड़ी करके कर देंगे और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक आज का ब्लोग हमारा कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना ब्लोग पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें कल फिर मिलेंगे कि न्यू ब्लोग के साथ में तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते